गोल्डन टेंपल में केवल सिख दर्म के ही नहीं बलकि अनिर्ध दर्म के लोग भी पूरी आस्था के साथ आते हैं इतना ही नहीं विदेशों से यहां कई टूरिस्ट भी आते हैं और इस मंदर के आकरशन का केंदर बनते हैं आज हम आपको इस स्वर्ण मंदर से जुड़े कुछ स्पेक्ट्स के बारे में बताएंगे जिनसे बहुत सारे लोग आज भी अवजान है एक आपको बता दे कि इस मंदर की नीव मुसल्मान पीर सूफी संत साई मियामीर ने दिसंबर 1588 रखी थी मियामीर जी का जुकाव सिख दर्म की और काफी था वहला होर के रहने वाले थे और सिखों का पांचपर गुरू अरजन देव जी प्रिये मित्र थे इस मंदर में बने बड़े तालाब का निर्मान सिखों के चौथे गुरू रामदास जी ने किया था इस मंदर को कई बार नुकसान पहुचाया गया लेकिन लोगों की भक्ती और आस्था के चलते इस मंदर का फिर से निर्मान करवा दिया गया चार यह मंदर पहले पत्थरों और इंटों से बना हुआ था लेकिन फिर बाद में इसको नया रूप देने के लिए सफेद मार्बल का इस्तिमाल किया गया पांच उन्नीस वी शताबदी में अफगान हमलावरों ने इस मंदर को पूरी तरह से नश्ट ही कर दिया था लेकिन महराजा रणजीत सिंग ने इस फिर से निर्मान करवाया और इसके गुंबद पर सोने की परत चड़वा दी इस मंदर से जुड़ी सारी जानकारी वहां लगे शिलालेखों से पता चल जाती है